ये देखिए, निदारी ऐसे से मुस्कुरा रहे हैं मतब जगे हुए तो वकि अगर चाहे नहीं मिल दिये तो ऐसा लगता है कि क्या कुछ हो गया है ये है वो आफिसर्स होस्तर जहां पे हम अभी रहे रहे हैं एक बात हमेशा यात रखिएगा कि जब भी कोई बात विगड़ती है तो इसलिए नहीं विगड़ती है कि हम बात क्या करते हैं बलकि बात इसलिए विगड़ती है कि हम बात किस प्रकार से करते हैं तो यह बात करने का तरीका है जो उसे बनाने और बिगाडने में यकीन रखती है नमस्कार मेरे नाम है मनोज सिंग सीजी पीसी में मैं रैंक वन हूँ असिस्टेंट डियक्टर पॉब्लिक रेलेशन और मैं फिल्हाल दिल्ली में हूँ और दिल्ली के इंडियन इस्टीट आफ मास कमुनिकेशन में इस वक्त मैं खड़ा हूँ जहां पर मेरी ट्रेडिंग चल रही है मेरी एक रिक्वेस्ट है आप सभी से क्योंकि आप जब पढ़ते हैं तो आपके माइंड का फ्रेश रहना बहुत जरूरी है और अगर आप अपने माइंड का फ्रेश रखना चाहते हैं तो आपको कुछ एक ऐसी एक्टिविटी करनी पड़ेगी इससे कि आप अपने आपक कर सकते हैं इसके लिए चाहे तो आप वाकिंग कर सकते हैं जैसे कि मैं वाकिंग करता था और इसके अलावा अगर आप वाकिंग नहीं करना चाहते हैं तो एट लिस्ट उटने के बाद योगा और मेडिटेशन तो जरूर ही करें मैं उटने के बाद सबसे पहले योगा और म जो ग्रेस्प करने का पावर था वो भी कही न कहीं जादा था तो यह चोटा सा जो रूटीन है अगर आप अपने जीवन में अपना के रखते हैं तो आप देखेगा आपकी प्रोड़क्टिमिटी काफी बढ़ेगी अपको ऐसे लगता होगा कि यह टहलने से टाइम वेस्ट ह होगा कौन टहलेगा लेकिन एक्षवल में इसा होता नहीं है यह थोड़ी देर का जो टहलना है आपकी सिटिंग कैपसिटी और आपके ब्रेन में ग्रैस्प करने की कैपसिटी को बढ़ा देता है तो कोशिश करिएगा इस रूटीन को लेके आने के लिए इंडियन इंस्ट है यह सुचनाम प्रसाडर मंत्राले के द्वारा ही चलाया जाता है मेरे ठीक पीचे आप इस स्थीट को देख सकते हैं यहां पर जो पोस्ट विजवेशन डिप्लोमा कोर्सेज है वह चलाया जाते हैं और यहां से निकलने वाले जो स्टूडेंट है वह देश के बड़े प एक autonomous body है और बैसिकली इस institute को स्थापित करने का उदेश यह था कि जो इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस के अधिकारी हैं और इसके अलावा जो स्टेट इंफॉर्मेशन सर्विस के अधिकारी हैं वह यहां पर आएं और अपनी सर्विस में सेलेक्शन होए के बाद ट्रेन इस उनके भी लोग यहां पर आते हैं और यहां आके डेवलपमेंट पत्रकारिता की बारें पढ़ते हैं सीखते हैं और उसके बाद यहां से जाकर अपने देश में डेवलपमेंट जनलिजम से जुड़े हुए कामों को करते हैं में बिल्टिंग को देखने के बाद अब मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने अधिकारी आवास के तरफ डफ रहे पीचे अब्दुलकलाम अधिकारी आवास के लिए हॉस्टल्स अलग से बने हुए हैं लेकिन जो आफिसर्स आते हैं इंडिया इंफॉर्मेशन सर्विस के इसके लिए अलग से आवास बने हूँ हैं जहां पर यहां रहके आवास के पर स्ट्रिक्षण करते हैं सबसे खास बात यह है कि जब मैं आपको इसारी बते बता रहा हूं तो पीछे फक्षियों के चह चाहने की आवाज मोर के बोलने की आवाज आपको सुनाई दे रही दिल्ली का संजे वन संजे फॉरेस्ट स्थीत है और देखिये कितना अच्छे तरीके से यहां पर गार्डिन वगर की गई है और यह ठीक पीछे जो आप कर देख रहे हैं वह आई-आई-एमसी के डिरेक्टर जनरल का है और यह है वह आफिसर्स आस्टर जहां पर हम अभी रहे हैं और यहीं रहके हमारी ट्रेनिंग होती है काफी खुबसूलत लोकेशन है आई-ए-मसी का बहुत ही बहतरी डिजाइन तो है ही इसके अलावा काफी अच्छे तरीके से इसको बनाया भी गया है यहां पर रहने पर बस ऐसा ही आसास होता है जैसे कि हम प्रकृती की ब बहुत ही बहुत ही और तरीक से इस तरह से इंडियन इंस्light'... आफ मास कम्मुनिकेशन की फिस्ट्री है वह बहुत ही गारोशालि है यहाए का जो प्लेश्मेंट ड्रेट है वह नब्य प्रतिश्छत हैं नब्य प्रतिश्य शात्र निपरी जब आके पढ़ते हैं तो वह पह में हूं और यहां पर हम ट्रेनिंग कर रहे हैं 36 जो जनसंपर की भाग है उससे तकरीबन 15 लोग हम लोग आये हुए हैं और यहां पर ट्रेनिंग कर रहे हैं तो फिलाल दिल्ली में अभी सुबह के साड़े 6 बज रहे हैं में मौनी वॉक में निकला हूं तो मुझे यह लगा इसके बारे में भी थोरी सी जानकरी आपको लेनी चाहिए आई-आए-एम के आफिसर्स हास्टल में जैसे ही आप गोस्ते हैं कि यहां पर बीच में लिखे गई है यहां ग्रीन कार्पेट जो कि देखने से काफी सुन्दर देखता है और इसके बाद यह है आफिसर्स यहां पर चार फ्लोर हैं जो आफिसर्स के लिए बने हो हैं और यहां पर मेस जहां पर सुबह का गनास्ता दोपर का खाना फिर शाम का नास्ता और रात का खाना और यह देखिए यहां पर लगा हुए अस्टिकर 34 पर अधिकारी सांग और इसके अलावा आई-आए-एस के अधिकारी होते हैं तो यहां पर देखिए बोड लगा हुगा है आई-ए-एस ओफिसर्स के साथ चल रही है और लग्वार साथ बच कर शास मिनट हो गया है तो मुझे भी भूख लग रही है और मैं भी प्योंगा चाय और उसके बाद नहाना दिर बोड़ा साथ नास्ता औ बाड़ियों का रश देखेंगे तो आपको लगेगा कि यह शत्रीदगड के किसी शहर का जैसे की दोपहर हो रही है तो कि वहां पर दोपहर में इतनी रहती है लेकिन यहां तो सुबच साथ बजे ही बहुत ज़्यादा रश है यहां से हम आई-ए-ए-म-सी में गुशते है जैसे ही आप गेट के पास आएंगे, यहां पर आप देखेंगे मार्सरसुति की पतिमा है झाइर सी बात है तो मार्सरसुति की पुझा होती है और जब भी agreement कोई लुझा हो एंदर आता है या इस सी गर्ण और यहां पर फूजा चरूर करता है कि लोगों को चाय नहीं पसंद होती है लेकिन मुझे तो चाय बहुत पसंद है और सुबह के गर चाय नहीं मिलते है तो ऐसा लगता है कि क्या कुछ हो गया है और आई-ए-ए-म-जी के चाय के भी क्या कहा है बहुत ही अच्छी चाय नहीं मिलते हैं यहां पर सुबह सब कुछ एकड़ा है फ्रिश फ्रिश लाइप कर लगता है चेडूल जो है ट्रेनिंग का वो दसवजे से स्टार्ट होगे शाम के साले 5 वह तक है और लगबग 8 बजने वाले है वोक्षब में लोड आया हूं तो आपको रोम की तरफ और यह थे लगबग 12 लोवर ग्राउंड 12 और यह देखिए लोम में अधेरा है हमारे साथी सहाबावी भी सो रहे हैं तो रात को देर तक चकते भी यह देखिए दिल्ली की सुबह जहां पर आपने देखा कि सुबह से ही रहे हो जाती है अच्छा रूम की बारे में बात कर रहा था यह देख लीजिए यह है ऑफिसर सॉस्टर जहां पर हम रहे रहे हैं एक रूम में दो लोग और यहीं से रूटीन की शुरुवात होती है और इसके बाद फिर दिन पर ट्रेनिंग शाम को समय मिलता है गुमने फिरने का तो गुमते फिरते हैं तो आई एमसी में यह जो चीज़ें थी यह आपने देख ली और मैंने यह बता भी दिया कि यहां पर क्या कुछ है कैसा है इस तरह की का शेडूल है और यहां पर जब हम बाहर निकलेंगे यह बीच में एक उपन एरिया है और यहां पर कपड़े वगरा सुखाने के लिए सारी चीज़ें और ऑफिसर सॉस्टल के सबसे अच्छी बात यह है कि यहां पर जरूवत की वह सारी चीज़ें रखी हुई है जो आम पर जरूवत होती है जैसे कि यह पोर्शिट की देखिए वर्शी मसीन रखा हुआ है कपड़े आप प्रेस रखा हुआ है जरूवत करड़े तो आप यहां पर प्रेस कर सकते हैं तो एक शोटी शोटी चीज़ें भी जो होती है उनका ख्याल रखा गया है ताकि सारी चीज़ें दुरूष्ट रहे और पढ़ियां से यहां पे लोग रहे हैं तो यह था आयाएंसी का टूर उम्मीद करता हूँ आप सभी को पसंद आया होगा फिर मिलेंगे नए वीडियो किसा जहें